इसीलिए मैं आप सभी के लिए एक और नवरात्रि स्पेशल यानी कि व्रत स्पेशल रेसिपी लेके आई हूँ, जो कि है शकरकंदी का halwa. इसके लिए हमें चाहिए 400 ग्राम शकरकंदी। इसे मैंने बॉईल करके छील लिया है और इस तरह से टुकड़ों में कट कर लिया है। एक चौथाई कप देसी घी, आधा कप चीनी। चीनी यहाँ कम लगेगी क्योंकि शकरकंदी ऑलरेडी मीठी होती है। एक बड़ा चम्मच किशमिश और एक बड़ा चम्मच काजू और पिस्ता और बादाम बारीक कटे हुए गार्निशिंग के लिए और आधी छोटी चम्मच इलायची का पाउडर। सबसे पहले यहाँ हमने एक बोल में शकरकंदी निकाल ली है और इसको हम क्रश कर लेंगे। मैं फोक की हेल्प से क्रश कर रही हूँ। अगर आपके पास आलू मैश करने वाला है तो आप उससे भी मैश कर सकते हैं इसको। तो ये देखिए अच्छे से मैश कर लिया है मैंने। बहुत ज़्यादा बड़े लम्प्स नहीं रहने चाहिए, छोटे रह जाते हैं तो कोई बात नहीं, जब हम halwa बनाएँगे तो वो टूट जाएँगे। और यहाँ हमने ली है एक कढ़ाई। इस कढ़ाई में मैंने डाल दिया है एक छोटी चम्मच देसी घी और इसी के साथ हम इसमें डाल देंगे काजू और किशमिश। फ्लेम बिल्कुल लो पे रखें। जब भी हम ड्राई फ्रूट्स फ्राई करते हैं फ्लेम लो पे ही रहती है हमेशा। इन ड्राई फ्रूट्स को लगातार चलाते रहें। मैं यहाँ पे आ, काजू को तोड़ के यूज़ कर रही हूँ, आप चाहें तो आ, इसको ना तोड़ें। और ये देखिए ये फ्राई हो चुके हैं, किशमिश फूल गई है और काजू भी हल्का सा गोल्डन हो गया है। अब हम इसको ड्राई फ्रूट्स को कटोरी में निकाल लेंगे एक अलग, और जो घी है इसी कढ़ाई के अंदर रहने देंगे हम। तो ये देखिए ये अलग निकाल के रख लिए हैं मैंने। और अब इसी में मैंने एक छोटा चम्मच घी और डाला है और घी के मेल्ट होने के बाद हम इसमें डाल देंगे शकरकंद। ये शकरकंद जैसा कि मैंने पहले बताया बॉईल करके छील के और इस तरह से मैश करके ली है हमने। और अब इस घी के साथ हमें इस शकरकंद को भूनना है। आप चाहें तो घी की क्वांटिटी बढ़ा सकते हैं, मैं इस हलवे को कम घी में बना रही हूँ। तो मैंने यहाँ पे शकरकंदी बहुत अच्छे से मैश कर ली थी, इसीलिए इसके अंदर कोई भी लम्प्स नहीं है। तो इसको भूनते हुए लगभग मुझे तीन से चार मिनट हो चुके हैं। लो फ्लेम पे ही मैं इसको भून रही हूँ। आप इसको लो फ्लेम पे ही भूनें, अगर हाई फ्लेम पे भूनेंगे तो ये जल जाएगा। तो ये देखिए आप, कलर चेंज होने लग गया है, हल्का सा गोल्डन कलर आना स्टार्ट हो गया है। मैं इसको थोड़ी सी देर और भूनूँगी, लगभग चार से पाँच मिनट के लिए और। बेसिकली हमें इसके अंदर से जो कच्चा टेस्ट होता है वो ख़त्म करना है और इसके अंदर से बहुत ही अच्छी सी घी की खुशबू आने लगेगी जब ये अच्छे से भुन जाएगा। तो अब इसके अंदर से बहुत अच्छी घी की खुशबू आ रही है और ये काफ़ी भुन भी चुका है। आप देख सकते हैं काफ़ी गोल्डन कलर हो चुका है इसका।
तो इसको जितनी देर हमने भूना है, मैं इसको लगातार चलाती रही हूँ। और अब हम इसमें डाल देंगे इलायची का पाउडर और ड्राई फ्रूट्स। और अब हम फिर से इसको लगभग दो मिनट के लिए भूनेंगे। इस टाइम पे इसमें से बहुत ही अच्छी सी इलायची की खुशबू आ रही है। तो ये अच्छे से भुन चुका है और कंबाइन हो चुका है अच्छे से। अब मैं इसमें डालूँगी एक चौथाई कप दूध। I am sorry, मैं आपको दूध इंग्रेडिएंट्स में बताना भूल गई थी। इसके अंदर मिल्क डालने से ये काफ़ी ज़्यादा सॉफ्ट बनता है ये halwa. आप इसको बिना मिल्क के भी बना सकते हैं, बट फिर वो सॉफ्ट नहीं रहेगा इतना। तो ये देखिए मिल्क बहुत ही जल्दी एब्जॉर्ब हो चुका है शकरकंद में। और अब हम इसमें डाल देंगे चीनी। चीनी डालते समय थोड़े से केयरफुल रहें क्योंकि चीनी हमें बहुत ज़्यादा नहीं यूज़ करनी है। शकरकंदी ऑलरेडी मीठी होती है और शकरकंदी कुछ बहुत ज़्यादा मीठी होती है और कुछ थोड़ी कम होती है, तो आप थोड़ा सा टेस्ट कर लें शकरकंदी को बनाने से पहले और उसके अकॉर्डिंग मीठी शक्कर डालें। और इस स्टेज पे मैंने इसमें डाल दिया है एक छोटा चम्मच घी और, जिससे कि इसमें एंड में बहुत ही अच्छी सी घी की खुशबू रिटेन रहे। और चीनी जो है हमारी अच्छे से घुल चुकी है हलवे में और अब्जॉर्ब हो चुकी है चीनी। आप देख सकते हैं बहुत ही ज़्यादा सॉफ्ट halwa बना है। तो हमारा शकरकंदी का halwa बनके रेडी है। इसको मैं बस एक मिनट के लिए और भून लूँगी और।